Hello friends, I am Apriti, welcome back to our channel plantss space. आज हम आपको सर्दियों में खिलने वाला ऐसा फूल दिखाएंगे जिसको आप सीड से यानी बीज से बहुत आसानी से ग्रो कर सकते हैं और जो नॉर्मल फ्लावरिंग प्लांट होते हैं ये उनसे थोड़ा सा डिफरेंट होता है और डिफरेंट कलर्स में भी आता है। तो ये प्लांट जब पॉट में ग्रो किया हुआ होता है तो इतनी ज़्यादा हाइट नहीं ले पाता है जैसे छोटे पॉट में है, तो उसमें ज़्यादा हाइट नहीं जाएगी। लेकिन अगर ये ज़मीन में लगाया हुआ है तो ये आपकी हाइट से बहुत ऊंचा निकल जाता है, यानी कि इतना सुंदर फूल कि पूरी स्पाइक पे इस पे फ्लावर्स आते ही रहते हैं। इस तरह के इनके छोटे प्लांट्स होते हैं जो कि सीड से बहुत आसानी से ग्रो हो जाते हैं। और पत्तियों पर जो भी इन्फेक्शन अगर आपको दिखाई दे रहा है तो इन्फेक्टेड लीव्स को आप वहां से कट कर दीजिए तो आपका पूरा प्लांट ठीक रहेगा। तो ये धीरे धीरे ग्रोथ करते जाते हैं और जैसे भिंडी का पौधा आपने देखा है लेडी फिंगर का, बिल्कुल वैसे ही ये काफ़ी ऊंचे हो जाते हैं और उसी तरह से इसमें फ्लावरिंग होती है। भिंडी का फूल थोड़ा छोटा खिलता है लेकिन ये काफ़ी बड़े फूल खिलते हैं। और ये है hollyhock. Hollyhock different shades और कलर्स में आता है। अब बहुत से व्यूअर्स पूछते हैं कि हम Seeds कहाँ से लें, तो वैसे तो लोकल नर्सरी में Winter Seeds मिल जाते हैं फ्लावरिंग प्लांट्स के, लेकिन अगर नहीं मिलते हैं तो आजकल ऑनलाइन हर प्लांट का सीड मिल जाता है, तो आप ऑनलाइन भी इसको सर्च कर सकते हैं। और हमने कई जगह से सर्दियों के फूलों के बीज मंगवाए भी हैं, उन पर वीडियो भी शेयर की हुई हैं, तो अगर आपको हेल्पफुल लगता है तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वीडियो चेक कर सकते हैं। तो अलग-अलग जगह से हमने Seeds मंगवाए थे, किसी भी तरह का एडवर्टाइजमेंट नहीं किया जा रहा है। हमने अपने गार्डन के लिए Seeds लिए थे तो उसकी वीडियो भी शेयर कर दी थी। काफ़ी व्यूअर्स कमेंट बॉक्स में पूछते हैं इसलिए। तो ये है होलीहॉक जो कि एक Winter फ्लावरिंग प्लांट है। इसके Seeds आप सितंबर अक्टूबर से ग्रो कर सकते हैं और थोड़े बड़े चपटे Seeds होते हैं इसके, जो कि आप वीडियो के लास्ट में देखेंगे। उसको हमने हार्वेस्ट भी किया था, अपने ही प्लांट से कलेक्ट किया था और ये सिक्स इंचेस के थर्मोपॉट्स में हमने इनको लगाया हुआ था। तो फिर भी सिक्स इंचेस के थर्मोपॉट्स में भी देखिए कितनी अच्छी हाइट हो गई है। ये लगभग छोटे पॉट्स में तीन चार फीट तक बढ़ जाते हैं और अगर बड़ा पॉट मिल जाए तो उसमें पाँच फीट तक भी हो जाते हैं और ज़मीन में तो ये बहुत ही ऊंचे पहुंच जाते हैं। और इस प्लांट की ये खासियत है जो इसे सर्दियों में खिलने वाले दूसरे फूलों से अलग करती है, वो है कि इसमें जैसे पूरी टहनी, जो पूरा स्टेम है, इसका तना है और पूरा सीधा जो स्पाइक जा रही है वो पूरी फूलों से भर जाती है। ज़मीन में लगा हो तो बहुत ज़्यादा फूल आते हैं, पॉट छोटे पॉट्स में लगा हो तो थोड़े कम फूल आएंगे, लेकिन फिर भी पूरी स्पाइक इसकी फ्लावर से भर जाती है। और बारह इंच का गमले में अगर आप लगा रहे हैं तो अच्छी ग्रोथ हो जाएगी। हमने इसको सिक्स इंचेस के थर्मोपॉट्स में लगाया हुआ था जिसमें हमें काफ़ी अच्छे फ्लावर्स मिल जाते हैं। क्योंकि हमारे यहाँ बंदर हैं इसीलिए हमें काफ़ी सारे प्लांट्स लगाने रहते थे, क्योंकि अगर बंदर ने तोड़ दिया तो फिर वो पूरा प्लांट बेकार हो जाता है। इसीलिए काफ़ी सारे प्लांट्स लगाओ तो कुछ प्लांट्स तो बचेंगे जो हम अपने व्यूअर से शेयर कर पाएंगे। इसीलिए सिक्स इंचेस के थर्मोपॉट्स में चार पाँच जगह हमने ये पौधे लगाए हुए थे। और जब आप इसको सितंबर अक्टूबर में ग्रो करेंगे उसके बाद ये आपको लगभग दिसंबर या जनवरी से फूल देना शुरू कर देगा काफ़ी टाइम तक फूल देता रहता है और इसका एक फूल एक या दो दिन तक बना रहता है। Magenta colour, white colour, pink colour, different shades में आता है। आप डिफरेंट कलर्स में इसको ले सकते हैं। और आप खुद ही सोचिए कि छः इंच के गमले में कितनी मिट्टी आ जाएगी, फिर भी इसमें इतनी अच्छी ग्रोथ हो रही है। हम कोई केमिकल फर्टिलाइज़र यूज़ नहीं करते हैं, केवल गोबर की खाद या सरसों की खली सर्दियों में यूज़ कर लेते हैं। वर्मी कंपोस्ट हमारे यहाँ मिलता नहीं है, इसीलिए हम वर्मी कंपोस्ट कम यूज़ करते हैं और गोबर की खाद ईजिली अवेलेबल हो जाती है तो उसी से ही देसी खाद से काम चल जाता है और बहुत अच्छी फ्लावरिंग हमें विंटर फ्लावरिंग Plants में मिल जाती है। कल ही वीडियो शेयर किया है जिसमें हमने सर्दियों के बीज आपको ग्रो करना बताया है, आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वीडियो चेक कर सकते हैं। इस plant के लिए कम से कम सीधी धूप चार घंटे की ज़रूर मिलनी चाहिए, यानी सीधी धूप अगर चार घंटे की मिल जाएगी तो फ्लावरिंग भी अच्छी होगी, ग्रोथ भी अच्छी होगी। कम धूप में कोई भी फ्लावरिंग Plant अच्छी ग्रोथ नहीं कर पाता है। जितने भी सर्दियों के खास तौर से बीज से उगाए हुए पौधे होते हैं, सीजनल फ्लावरिंग Plant होते हैं, उनके लिए कम से कम चार घंटे की धूप आप ज़रूर दीजिए, आपके Plants में अच्छी ग्रोथ होगी। और हर महीने बीस, पच्चीस या तीस दिन में एक बार मिट्टी की गुड़ाई करके गोबर की खाद या वर्मी कंपोस्ट दे सकते हैं। और सरसों की खली सर्दियों में बहुत ज़्यादा काम होती है, फ्लावरिंग Plant में काम करती है, तो उसके लिए आप चाहे लिक्विड फॉर्म में उसको तैयार कर लीजिए और चाहे आप उसको पाउडर फॉर्म में भी पौधे में डाल सकते हैं मिट्टी में। फूल सूख जाने के बाद कट नहीं करना होता, क्योंकि इस तरह से फिर उसमें Seeds बन जाते हैं। क्योंकि ये सीजनल Plants है, लगातार फ्लावर्स नहीं देगा। एक बार इस पे फूल खिल जाने के बाद ये फिर इसमें Seeds बन जाते हैं और उनको Seeds को आप बनने दें और इस तरह से आप हार्वेस्ट कर लें। मिट्टी में नमी का ध्यान रखें, बहुत ज़्यादा मिट्टी में नमी ना हो। कोई भी फ्लावरिंग Plant है, खास तौर से सर्दियों के फूल, हल्की नमी रहेगी, बहुत अच्छी ग्रोथ होगी और जब अच्छी ग्रोथ होगी तो फ्लावरिंग पे इफेक्ट नहीं पड़ेगा और फ्लावरिंग भी बहुत अच्छी होगी। आपकी कोई क्वेरी है, क्वेश्चन है तो ज़रूर पूछिए, हम जल्दी से जल्दी आंसर करने की पूरी कोशिश करेंगे। Thank you.